कॉस्ट के अंदर अजम्पशन और प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। अजम्पशन मतलब अब इसमें खर्चे में देख लो, कई बार रेंट लिखा है तो एक कई बच्चे तो बोल देंगे भैया रेंट सर ऑफिस फैक्ट्री का भी तो हो सकता है, आप कैसे डाल रहे हो ऑफिस के अंदर, तो उसकी बात सही है। तो हमें कुछ अजम्पशन लेना पड़ता है और उसके लिए स्पेशली नोट डालना पड़ता है। आप किताब भी देखोगे ना, जो भी पढ़ोगे उसके नीचे नोट मेंशन होता है कि हमने इसको ये अज्यूम किया है। तो बेस्ट वे होता है, जिसके भी out of out of marks आए ना, जो पढ़ रहे थे मेरे पास पहले बच्चे, उनसे मैंने एक ही बात पूछा कि भैया ऐसे आपने कैसे लिखा पेपर, कैसे प्रेजेंट किया, तो उनका कहना था कि हर चीज का ना जो हमें लग रहा था ना हमने हर किसी का नोट दिया। बड़ी सीधी सी बात है। तो ये थोड़ा छोटा सा सवाल है लेकिन है टेक्निकल। ये वाली तो कॉलम बनाते ही नहीं, छोड़ो हटाओ, कभी कभी जरूरत पड़ती है वैसे, लेकिन अभी नहीं बना रहे। अरे हम्म क्या कहता है, रॉ मटेरियल परचेज है, वर्क ओवरहेड है। वर्क एवर ओवरहेड का मतलब फैक्ट्री ओवरहेड, याद है ना मैंने कहा था फैक्ट्री ओवरहेड के वर्क ओवरहेड, तो यहाँ कैलकुलेट करके दे रखा है, स्टॉक दे रखा है, रॉ मटेरियल ओपनिंग, लेकिन यहाँ पे और फिनिश गुड्स, यहाँ पे देखिएगा ना फिनिश गुड्स जो ओपनिंग है ना ये किलो में है, थोड़ा ध्यान से देखेंगे, यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट चर्चा करने वाले। क्विंटल्स बोल लो, केजी बोल लो, यूनिट बोल लो, कुछ भी है, और उसका अमाउंट भी गिवन है सर हमें, ठीक है ना। कहता है work in progress sir, work in progress के अंदर दे रखा है आपको, ओपनिंग भी दे रखा है और क्लोजिंग भी दे रखा है, डब्ल्यू आई पी भी, ऑफिस एंड एडमिन एक्सपेंस दे रखा है, सेल्स दे रखा है, एफ जी का। तो बड़ी सीधी सी बात है, सबसे पहले प्राइम कॉस्ट बड़ा छोटा सा पॉइंट में आ जाएगा हमारा, मैं पहले लिख लेता हूं प्राइम कॉस्ट। इसके बाद क्या आएगा हमारा ग्रॉस, है ना, क्योंकि इसके डब्ल्यू आई पी भी है। इसके बाद क्या आएगा नेट फैक्ट्री, इसके बाद क्या आएगा कॉस्ट ऑफ, इसके बाद क्या आएगा कॉस्ट ऑफ, इसके बाद क्या आएगा कॉस्ट ऑफ सेल्स, और लास्ट में थोड़ा छोटा कर दिया मैंने, लास्ट में लिख लेंगे हम सेल्स।
ठीक है, लाइन भी डाल दिया। ये छह पॉइंट याद और इसके बीच में होने वाले ट्रांजैक्शन याद, तो चैप्टर में कोई जान नहीं है। ये लो, इसको भी कलरफुल कर देते हैं थोड़ा। कौन सा कलर ले, रेड ले लेते हैं। छोटा सवाल है इसलिए थोड़ा सा कर देते हैं ताकि आपको याद रहे। ये बहुत ज़्यादा हो गया, चलो कोई नहीं। सबसे पहले रॉ मटेरियल परचेस यहाँ आ जाएगा। ऊपर क्या लिखेंगे, cost sheet फॉर्मेट मैंने पहले पूरा डिटेल में दिया हुआ है, ठीक है ना। इसके बाद क्या है, वर्क ओवरहेड यहाँ आ जाएगा, कितने रुपए का है, बीस हजार। इसके बाद रॉ मटेरियल है ओपनिंग प्लस कितने का है, चार हजार, बस छोड़ देते हैं। इसके बाद कहता है एफ जी ओपनिंग, तो सर एफ जी की बात करें तो इनके बीच का दूरी है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और इसका, तो यहाँ प्लस हो जाता है ओपनिंग स्टॉक और माइनस हो जाता है सर क्लोजिंग स्टॉक। तो ओपनिंग स्टॉक बोलता है सर 800 क्विंटल है और रेट का नहीं बताया इसने, बट ये बता दिया 3200 का है, ठीक है सर। अब क्लोजिंग देखेंगे क्या बनता है हमारा। वर्क इन प्रोग्रेस का ओपनिंग और क्लोजिंग भी है, वो इसके बीच की कहानी है, तो प्लस ओपनिंग और माइनस क्लोजिंग। सर क्या W I P, W I P, इसको हटा ही देते हैं, ये बड़ा परेशान कर रहा है मेरे को, हटाओ, ठीक है चलो। इसके बाद कहता है हमारा ओपनिंग का जो है डब्ल्यू आई पी 900 और क्लोजिंग का 3200। इसके बाद कहता है ऑफिस एंड एडमिन एक्सपेंस 1600 रुपए, तो कहाँ की कहानी है इनके बीच का, office admin, office and admin कितने, 1600। सेल्स फिनिश गुड्स 60,000। अब इसको करने से पहले एक कहानी समझ लेते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जिसको ये वाली बात समझ में आ गई ना, अब वाली जो मैं समझाने वाला हूं, समझो चैप्टर उसके लिए कुछ नहीं बचा फिर चैप्टर के अंदर, ऐसा कुछ नहीं बचा, लास्ट पॉइंट ही बचता ही है। सर इसके अंदर क्या है ऐसी बात, मैं अगर कहूं ना सोल्ड, ब्रैकेट में मैं लिख रहा हूं यूनिट, ध्यान रखिएगा सोल्ड और ब्रैकेट में मैं लिख रहा हूं यूनिट, इसको अलग कलर से भी कर देता हूं आपके लिए स्पेशल, ब्रैकेट में यूनिट। जो भी सोल्ड यूनिट होता है ना हमारा, वो पता है कैसे निकलता है? ओपनिंग स्टॉक का क्या सर? यूनिट प्लस प्रोडक्शन का सर, प्रोडक्शन का क्या सर? यूनिट, अमाउंट का कोई रोल नहीं है यहां पे, माइनस क्लोजिंग स्टॉक का क्या सर? यानी सारा कमाल यहां पे है सर यूनिट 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 का, सारा कमाल है यूनिट का। अरे अब है क्या कहानी ये, मैं केजी की बात करता हूं। मान लो मैं 50 किलो, मैं 50 किलो चीनी खरीद के लाता हूं, मैं 50 किलो चीनी खरीद रहा हूं, तो दैट इज परचेज। अगर मैंने बना बनाया खरीदा तो दैट इज प्रोडक्शन, यही प्रोडक्शन है, ठीक है। और मेरे पास शुरू में 10 किलो पड़ा था, तो आप मुझे एक जवाब दीजिए, बड़ी सीधी सी बात कहता हूं, मेरे पास टोटल कितना पड़ा हुआ है? यानी टोटल सर 60 किलो आपके पास चीनी है जिसे आप बेचने के लिए अवेलेबल है। यानी शुरू में 10 किलो थे, 50 खरीद लिए, टोटल कितने पड़े हुए हैं हमारे पास? टोटल पड़ा हुआ है हमारे पास 60 किलो। अगर मैं बोलूं मेरे पास ना 25 किलो बचा हुआ है, बचा हुआ है, अगर मैं बोलूं मेरे पास 25 किलो बचा हुआ है, तो अल्टीमेटली आपने सोल्ड कितना किया ये पता चल जाएगा। क्योंकि 60 किलो में अगर आपने 25 बचा लिए तो 35 मैंने खा थोड़ी लिए होंगे, बेच दिए मैंने। तो ये बन गया हमारा एक चेन। अब इसके अंदर आपसे कुछ भी निकलवाया जाए, बड़ी सीधी सी बात है, अगर आपको ओपनिंग स्टॉक पता हो, परचेज पता हो और क्लोजिंग स्टॉक पता हो तो आप सेल्स निकाल सकते हैं। अब सेल्स को ध्यान से नीचे से पढ़िएगा। सेल्स में आपने क्या करा सर, सेल्स के अंदर मैं बीच के पॉइंट्स को हटाने वाला हूं, मैं बीच के पॉइंट्स को हटा रहा हूं, इसे भी हटा देते हैं, यही पड़ा हुआ है सर। ये क्या था हमारा, इसको प्रोडक्शन मान लेते हैं, प्रोडक्शन है ये। ये क्या है सर, ओपनिंग स्टॉक है। ये सर क्या है, क्लोजिंग स्टॉक, बचा हुआ मतलब क्लोजिंग स्टॉक। अब देखिए सेल्स कैसे आया, सेल्स को निकालने के लिए आपने ओपनिंग स्टॉक पहले लिया 10 किलो, है ना, फिर उसमें जोड़ा आपने प्रोडक्शन कितने, और फिर उसमें घटाया आपने कितने, 25, तभी तो जाके बना आपका ये। तो इसी बिहाफ पे हमने क्या बनाया सर, एक छोटा सा एक फॉर्मूला बना लिया है।
मैंने बोला कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, मुझे सिंसियरली जवाब दीजिएगा, हजार रुपए। मेरे ने एक प्रोडक्ट बनाया है, कुछ भी बनाया, एक्स वाई जेड जितने भी प्रोडक्ट बनाए उसका खर्चा मेरा हजार आया है। और मैंने बताया सर मैंने यूनिट जो बनाया ना वो बनाए मैंने 500 यूनिट। मैंने यूनिट कितने बनाए? 500 यूनिट बनाए, और उस पर टोटल बनाने का खर्चा जो आया ना मेरा कितना आया सर? हजार आया। टोटल कितना खर्चा आया? मैं जानना चाहता हूं मेरा पर यूनिट कॉस्ट क्या है, मेरा पर यूनिट कॉस्ट क्या है। जितने बच्चे लाइव में बचाएंगे वो पर यूनिट कॉस्ट, लाइव वाले बच्चों का भी देख लेते हैं क्या चल रहा है, बताइए पर यूनिट कॉस्ट क्या है। आदित्य कहते हैं हजार रुपए, दो रुपए, ओ माय गॉड पचास हजार रुपए, दो रुपए, दो रुपए। साहब पर यूनिट कॉस्ट होगा दो रुपए, क्योंकि आप एक यूनिट का थोड़ी बना रहे हैं, एक यूनिट का नहीं है आपका ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, यानी कुछ सामान बनाया जिसका खर्चा आपके ऊपर पड़ा हजार का, और आपने यूनिट तैयार किया। सर ये तैयार यूनिट है, तैयार यूनिट है, आपने यूनिट कितना तैयार किया? 500। 500 के यूनिट को तैयार करने के लिए आपने कितने खर्च दिए, कितने पैसे फूक दिए? हजार। तो आपका एक यूनिट का कीमत कितना पड़ गया सर? दो रुपए। एक यूनिट का कीमत कितना पड़ गया? दो रुपए। यहां तक की कहानी हर बच्चों को समझ में आ गया क्या? यहां तक की कहानी हर बच्चों को समझ में आ गया? बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी हमें समझ में आ गया। आगे चलते हैं, कुछ बच्चे आगे का आंसर दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, फिर भी हम देखते हैं जो बच्चे हैं। मान लो <laughs> मैंने प्रोडक्शन किया, मैंने प्रोडक्शन किया सर, प्रोडक्शन किया मैंने, और मेरा खर्चा जो आया वो आया पचास हजार। जो मेरा खर्चा आया ना दैट इज हमारा पचास हजार। समझो पहले बात को। अब खर्चा इतना आने के बाद जो मैं यूनिट बना पाया, यूनिट प्रोड्यूस कर पाया, यूनिट प्रोड्यूस कर पाया, वो मैं कर पाया सर हजार यूनिट। यानी मेरे पचास हजार रुपए पॉकेट से लग गए, जिसमें से मैं माल हजार यूनिट तैयार कर पाया, और जिसमें से मैं सोल्ड कर पाया, जिसमें से मैं सोल्ड कर पाया, यानी मैं बेच पाया मार्केट में आठ सौ यूनिट। बड़ा सीधा सा सवाल है कि मैंने प्रोडक्शन किया जिसमें मेरा खर्चा मेरे पॉकेट से कितना लग गया? पचास हजार। और कितने यूनिट बना पाया मैं? एक हजार यूनिट बना पाया। और एक हजार बनाया उसमें से मैं कितने बेच पाया? तो मेरा सवाल नंबर वन, क्या मेरे पास कोई क्लोजिंग स्टॉक है सर? क्या मेरे पास कोई क्लोजिंग स्टॉक है? बताइए।
लाइव वाले बच्चे कमेंट में जवाब देंगे, क्या मेरे पास क्लोजिंग स्टॉक है या नहीं है? यस सर है, तो है तो कितना है? 200। ये हमने फाइंड कर लिया। पहले यहां तक समस्या सब समझ में आ रहा है। अब मेरा सवाल है कि बताइए मेरा पर यूनिट कॉस्ट क्या है? पर यूनिट कॉस्ट क्या है, कौन बताएगा? पर यूनिट कॉस्ट क्या है, कौन बताएगा? लाइव वाले बच्चे फटाफट बताएं, आप बहुत सुस्त चल रहे हैं अभी। पर यूनिट कॉस्ट, तो जवाब आ गया सर पचास रुपए। पर यूनिट कॉस्ट क्या जवाब आया सर? पचास। सर कैसे निकाल रहे हो आप? मैंने कहा भैया सिंपल सी बात है, पचास हजार का खर्चा आया है और हजार यूनिट बनाया है, तो इसका मतलब कितने आ गए? पचास रुपए पर यूनिट कॉस्ट है। ठीक है, अब मैंने कहा पर यूनिट कॉस्ट पचास रुपए, तो पचास रुपए के हिसाब से जो मैंने बनाया था वो कितने यूनिट बनाया था? एक हजार। कितने इसमें से बिक गए? आठ सौ। तो जो ये दो सौ यूनिट बचे हैं वो किसमें से बचे होंगे? इसी में से बचे होंगे। अगर मैं पूछ लूं क्लोजिंग, क्लोजिंग स्टॉक जो है उसका वैल्यू बता दीजिए आप, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू बता दीजिए, तो आप बोलेंगे सर दो सौ बचे हैं और पचास रुपए का एक तो वही तो था, तो जवाब आएगा आपका सर दस हजार। किसको समझ में नहीं आया ये बात? पहले देखिए ये बात समझ में आ गया सभी को? समझ में आ गया? बच्चों ने जवाब दे दिया, वेरी वेरी गुड। दस हजार रुपए का जवाब आ चुका है। कुछ बच्चे हजार शायद टाइपिंग एरर हो सकता है, और अगर जानबूझ पता नहीं था हजार लिखा है तो भाई पूछ लेना कि हजार क्यों आया, वो दस हजार आएगा। यानी सर बड़ी सीधी सी बात है, अगर आप मुझे पर यूनिट कॉस्ट बता दो, यानी आप बोलना चाहते हो मुझे, मैं आपकी बातें सुन सकता हूं कि अगर आप मुझे पर यूनिट, पर यूनिट कॉस्ट बता दो, बता दो, तो मैं आपको क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू बता सकता हूं मैं। यानी आपको दो चीजें चाहिए क्लोजिंग स्टॉक को वैल्यू बताने के लिए। एक सर आप मुझे बता दीजिए कि क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट कितने हैं, और एक आप बता दीजिए कि पर यूनिट कॉस्ट कितना है। बाकी काम तो हम कर देंगे कि क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कितना आएगा, वो हम इजीली कर सकते हैं सर। फिर बाकी का काम तो हम इजीली कर सकते हैं। अब देखिए एक और सवाल पूछा जाएगा आपसे, ऐसी बात नहीं बनेगी। ये फॉर्मूला देख रहे हो ना, याद है ना ये फॉर्मूला क्या था? एक और सवाल पूछे, यहीं पे छोटा छोटा लिख के पूछते हैं। मैंने आपको दिया ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक का यूनिट हजार, और फिर मैंने दिया क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट बारह सौ, और मैंने यहां दिया हमने सेल्स किया है यूनिट, यूनिट बारह हजार या दस हजार आठ सौ, बारह हजार कर दिया। आई वॉन्ट टू नो कि हमने माल कितना तैयार किया, हमारा प्रोडक्शन कितना है, प्रोडक्शन कितना है, क्वेश्चन मार्क। आपके सामने ये फॉर्मूला लिखा है, इस फॉर्मूले को नजरअंदाज बिल्कुल भी ना करें, इस फॉर्मूले से ही ये सॉल्व होने वाला है। तो बताइए प्रोडक्शन कितना होगा, प्रोडक्शन कितना होगा? एक बच्चे का जवाब आ गया सर ग्यारह हजार आठ सौ, बारह हजार दो सौ, बारह दो सौ, बारह दो सौ, बारह दो सौ की लाइन लग गई है। तो सर सही जवाब मुझे भी नहीं पता, चेक कर लेते हैं, इसी को कंटिन्यू करते हैं। सेल्स की जगह पे सर सेल्स का यूनिट रख दो बारह हजार इज इक्वल टू ओपनिंग के जगह पे ओपनिंग का लिख दो हजार, प्रोडक्शन के जगह पे एक्स रख लेते हैं और माइनस क्लोजिंग के जगह पे क्लोजिंग बारह सौ। तो सर ये वाला और ये वाला हो गया माइनस प्लस करके दो सौ, और दो सौ हुआ माइनस का, और इसको इधर उठा के लाएंगे तो क्या हो जाएगा बारह हजार। तो जो जिन बच्चों का बारह हजार दो सौ आया उनका जवाब एकदम करेक्ट था, एकदम करेक्ट था उनका जवाब। ठीक है, एक और सवाल पूछ ले आपसे, एक और सवाल पूछ लेते हैं। सर ओपनिंग स्टॉक चार हजार, क्लोजिंग स्टॉक छह हजार, सेल्स, सेल्स तीस हजार, production, production cost, production cost तीन लाख बीस हजार। कॉस्ट यूनिट नहीं बोला मैंने, प्रोडक्शन मैंने कॉस्ट बोला है, मैं दे रहा हूं आपको तीन बीस। आपको क्या क्या निकालना है ध्यान से सुनिएगा, मैं बड़े सारे सवाल पूछने वाला हूं। नंबर वन, आप मुझे बताइए production, production unit number one. Number दूसरा सवाल, क्लोजिंग स्टॉक वैल्यू, कि क्लोजिंग स्टॉक का कितना वैल्यू होगा, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कितना होगा, जल्दी बताइए। प्रोडक्शन यूनिट कितना है और क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कितना होगा। बत्तीस हजार, बत्तीस हजार, सूरज का भी जवाब आ गया।
सहदाब का भी जवाब आ गया, पहले का चाहत ने जवाब दे दिया बत्तीस हजार, और एक रुपए पर यूनिट जवाब आया है मेरे पास बत्तीस हजार, सभी का बत्तीस। पहले सवाल का जवाब मिल गया सर, पहले सवाल का जवाब आप सभी ने दिया है और बहुत अच्छे तरीके से आपने बताया बत्तीस हजार कैसे आया। एक बार मैं इसको डिस आ, मतलब डिटेल बता भी दूं। आपने कहा सर हमारा सेल्स दे रखा है तीस हजार is equal to opening stock कितने हैं चार हजार, सर प्रोडक्शन नहीं पता तो एक्स और माइनस कर दिया क्लोजिंग दैट इज सिक्स थाउजेंड। तो कुछ ऐसे ही आपने मुझे एक्स की वैल्यू निकाल के बता दी, क्या बत्तीस हजार। क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू कौन बताएगा? क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू। चलिए एक और सवाल ऐड कर लेते हैं इसमें। नंबर तीन, per unit cost, per unit cost, per unit cost क्या आएगा? क्योंकि जब तक पर यूनिट कॉस्ट नहीं निकालोगे क्लोजिंग स्टॉक नहीं बता सकते। बच्चों ने बता दिया सर क्लोजिंग स्टॉक ही बता दिया। पर यूनिट कॉस्ट कितना आ रहा है? दस रुपए का। पर यूनिट कॉस्ट दस रुपए का है और क्लोजिंग स्टॉक छह का है, तो वेरी वेरी सिंपल, काफी बच्चों ने जवाब दे दिया साठ हजार। इसका मतलब सर हमें अब आप क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू मत दो, बस हमें बता दो प्रोडक्शन की यूनिट कितनी है और हमें बता दो प्रोडक्शन की कॉस्ट कितनी है, क्लोजिंग स्टॉक की आप फाइंड करके निकाल सकते हो। सीधी सी बात है। पिछले सवाल में आ जाइए, पिछले सवाल में आ जाते हैं अब हम। सर पिछले सवाल की कहानी देखिए, पिछले सवाल की कहानी देखिए सर क्या कहता है, हम आपको ओपनिंग स्टॉक बता रहे हैं, हम आपको ओपनिंग स्टॉक बता रहे हैं और साथ के साथ कहता है एडवर्टीजमेंट का जो भी एक्सपेंसेस वगैरह हुआ है वो 40 पैसे पर यूनिट सोल्ड हुआ है और ड्यूरिंग द मंथ 12,800 क्विंटल कम्युनिटी वर प्रोड्यूस। यानी सर क्वेश्चन ने आपको प्रोड्यूस दे दिया, कितने दे दिए? 12,800 दे दिया। क्वेश्चन ने सेल्स बता दिया in the terms of amount, question ने सेल्स बता दिया इन टर्म्स ऑफ अमाउंट। यहां पे हेयर आपको सेल्स कितने यूनिट किया है क्या बताया सवाल ने? सेल्स कितने यूनिट किया है नहीं बताया। तो बड़ी सीधी सी बात है सर, ओपनिंग स्टॉक कितना था? ओपनिंग स्टॉक कितना था सर? 800 यूनिट। प्रोडक्शन कितना किया? 12,000। टोटल कितने हो गए? 13,600। अगर कोई क्लोजिंग स्टॉक, आप देखो आपको सेल्स का यूनिट अगर मैं बता दूं, लेट्स फॉर एग्जांपल मैं सेल्स का यूनिट बता देता हूं कि मैंने सेल्स यूनिट किया है, सपोज करो मैं बोलता हूं 13,000। अगर मैं बता दूं सेल्स का यूनिट 13,000 है तो झट से आप क्लोजिंग स्टॉक बता सकते हो। ठीक है, बता सकते हो या नहीं बता सकते? बता सकते हो। अगर मैं सेल्स का यूनिट ना दूं तो भैया क्लोजिंग स्टॉक बताना इंपॉसिबल है।
तो अब यहाँ पे क्या माने हम? ऐसे सिचुएशन में मानेंगे कि जितने बने उतने बिक गए, यानी सेल्स पता है कितने यूनिट है, एग्जामिनर ने चालाकी से बताया नहीं, तो सेल्स पता है कितने यूनिट होंगे, 13,600। तो क्या मुझे यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक कुछ मिलने वाला है या नहीं है? नहीं मिलेगा, ये होने वाला है जीरो। आने वाले सवाल में आपको क्लोजिंग स्टॉक के तरीके जो सीखा है ना कॉन्सेप्ट वो आएगा अभी, अभी अप्लाई करके देखेंगे हम। तो पहले ये बताइए ये समझ में आया कि नहीं आया, यहाँ क्लोजिंग स्टॉक जीरो होगा? पहले इस बात का जवाब दो, क्लोजिंग स्टॉक क्या रहने वाला है हमारा? जीरो रहने वाला है। हर किसी को क्लियर है कि सर यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक जीरो होगा, और इसके लिए आप स्पेशली क्या दोगे, नोट दोगे, we assume that there all stock, यानी अमाउंट डाल दोगे जितना बारह तेरह हजार छह सौ ऑल यूनिट या all quintal of stock will be sold. ठीक है सर, अब बोलता है कि सर 40 पैसे का खर्चा आएगा एक क्विंटल बेचने में। तो सर बड़ी सीधी सी बात है, एक क्विंटल बेचने में सेलिंग एक्सपेंस आ रहा है आपका 40 पैसे का, तो अब तो कहानी आसान हो गई ना, आपने कितने यूनिट बेचा ये पता चल गया, कितने यूनिट बेचे, अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, 5440 आ गया। कहानी अब पूरा हमारा फिल हो चुका है, कोई दिक्कत? अब फटाफट से कुछ नहीं करना सर, बस 28,000 टोटलिंग के लिए मैं अलग कलर ले लेता हूं और उससे हो जाएगा 28 और ये हो जाएगा हमारा 48,000। एक बार इसको माइनस करिएगा, 32 में से 900 गए तो कितने बचे, 960 है, हाँ 22 40, इसको माइनस कर दीजिए 48,000 में से 45 760, इसको प्लस करेंगे 1600, 47 360, ये भी प्लस हो जाएगा 50,560, इसको भी प्लस करेंगे 56,000, और आपको निकल गया बीच में कहानी 4,000 का। तो ये सवाल भी हमने डन कर लिया। इस सवाल में क्या सीखने को मिला सर? इस सवाल में सीखने को मिला कई बार आपको सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का पॉइंट में दे सकता है खर्चा, तो लेकिन आपको सेलिंग एंड सेल्स आपने कितने यूनिट करा पता नहीं चलेगा, तो एक अजम्पशन लेके हम करेंगे। ठीक है सर, क्लियर है ये पॉइंट। और सवाल देखें, चलिए और सवाल देखते हैं, कौन सा देखना है हमें ये भी चेक कर लेते हैं। ये भी सवाल देखेंगे। क्वेश्चन में मजे की बात है, प्राइम कॉस्ट दे दिया जो निकालते हैं, ठीक है, कहानी यहां थोड़ा सा अलग। तो चलिए एक और सवाल देखेंगे।